इंडिया पे नहीं हो सकते हैं मनोष्टिवारी के लिए मनोष्टिवारी पिछली बाद 3,90,000 वोट से जीते थे और उसके पहले उन्होंने सीला दिक्षित को हराया है वहाँ पे मनोष्टिवारी 14,500 का काम अपने संसदिये छेतर में किया है 14,500 का और पूरे दिल्ली में जो 7 सांसत है उसमें सबसे ज़्यादा पबलिक से मिलने वाले मनोष्टिवारी ये बाद सत्ते है इस सबसे ज़्यादा और बीजेपी के जो आठ विधायक है जो दिल्ली में जीते और मेट्रो गुजर रहा है उसके बगल के तीन विधायक है मतब कि 6 विधायक जो है इनके इंफ्लूएंस में होके जीते हैं तो मनोष्टिवारी जो है वो इस बार 4-5 लाख भोटों से जीतेंगे जरूर क्योंकि संदीप दिक्षित खुदी जो है नहीं चाते है कि कनिया क कुमार जीते कॉंग्रेस खुदी नहीं चाता है कि कनिया कुमार जीते और यहां तक कि राहूल गांधी भी नहीं चाते है कनिया कुमार जीते और कमाल की बात है तेजस्वी आदो भी नहीं चाते है कनिया कुमार जीते तो कई से जिते हैं कनिया कुमार जीते तो कैसे जिते पहले करीबन एक दो महीने पहले जब आपसे मारी मुलाकात हुई तो आप वही मनिश कश्यप हैं जो आज हैं आज तिरपुरारी कुमार तिवारी हमारे साथ बैठे हैं यह कहना सही रहेगा ना हाँ मेरे दादा जी ने नाम रखा और तिरपुरारी तो भगवान सीव का नाम है तो यह बहुत अच्छी बात है इसको लेकर आगे चलना अब यही नाम दोनों नाम चलेगा आगे मनीश मतलम मन का इसवर अपने मन का सुनता है और रोजगार या राष्टवाद रोजगार औ और राष्टवाद दोनों चलेगा भूके पेट भजन कब तक होगा भूके पेट क्यों मतलब कि कौन भूखा है आप बता ही मैं तो आप सिलिंडर पर कुछ नहीं बोल रहे हैं कैसे पहंगाई पर कुछ नहीं कहां मतलब कि आप जो नहीं नहीं आप कंपेर किजिए देखे यह 10 साल का और 10 साल का पुरेट्ट जब कंपेर करेंगे आप जैसे कॉंग्रेसी लोग क्या करते हैं कि 2014 का गयस का प्राइज दिखाते और 2024 का दिखाएज अप घेचे का गयस का प्राइज का पिर 2004. शॉल और डीजल जो है 2004 में जो है साइसे 38 या 48 रुपया के आसपस था और हाइक हुआ तो साइसे 75 या 78 रुपया के आसपस 75 या 78 रुपया के या 82 रुपया के आसपस मतलब मेरी जनकारी आप लोग किलियर कर सकते हैं ठीक है मोदी जी के कारेकाल में 78 से मिला और सो तक गया तो आप जब कंपेर करेंगे तो जरेंबर मोदी जी के कारेकाल में प्राइज हाइक जो है कम हुआ और उनके कारेकाल में प्राइज हाइक जादा हुआ और सेलेंडर की बात आपने किया है पहले लोग साइकल खरीदने म यह बात सकते हैं, मैं जुटला नहीं रहा है, लेकिन उस समय साइकल खरीदने में लोगों का हालत खराब हो जाता था, आज जो है मोटरसाइकल वो भी बुलेट पे लोग चड़ रहे हैं, तो यह बात सकते हैं कि महंगाई बढ़ी है, इस बात को मानता हूं, लेकिन कॉंग्र कोंग्रेस के तुलना में वो महंगाई बहुत कम बढ़ी है, और महंगाई आगे भी बढ़ेगी, ऐसा नहीं या नहीं बढ़ेगी, वो अमिर्का में भी बढ़ेगी, आप कंपेर कर रहे हैं। के सारेकार में महांगाई बहुत कम बढ़ती है आप अपने डिस्पले पे आपके आप लोग पास बड़ा बड़ा टीवी हो गया मैं सब या को बहुत सारी कंपनियों का टीवी हो गया अप लगा ये डिस्पले पे और लोजिकली दिखाई ये 2004-2014 का तुलना कीजिए और फि पूरे देश का यहां पे ऊपर जो है नीचे जो है बहुत बड़ा ओफिस है और कल को कोई बंगलादेशी या रोहंगिया आके कहे कि इसमें से आधा हमें दे दो आप बताईए वहीं कॉंग्रेस के जो है परदान मंत्री कहा करते थे कि पहले आधा हक जो है इनका है उनका ह प्लानाय का है डिकाना का ऐसे है वहीं आज जाके देखिए जो है पाकिस्तान का हालत खराब हो गया है क्योंकि नरेंदर मोदी जी ने जो कस्मीर के थ्रू जो भी फंडिंग होता था पाकिस्तान को जाता था उसको ब्लॉक कर दिया पूरा आज जो है पाकिस्तान का अनेको पूरा दुनिया मोधी का प्रसंद्सा कर रहा है और विपक्ष को जो है विपक्ष राउ केहने तक का इंतिजार क्यों किया देखिए तो ये फैसला पहले भी ले सकते थे निर्दल्य आप चुनाओं में उतर गये उसके बाद अब आपने कहा कि मा की बात को टाल नहीं सकता था, मा की इक्षा थी, मा को खुशी हासिल होगी, इसलिए मैंने बीजेपी जोइन किया. मैं सच कहूं तो मुझे भी, मैंने इंटर्व्यू में पहले ही कहा कि मुझे लगता था कि मुझे यहां से टिकट मिलेगा, मेरी बाते दूर तक नहीं पहुची, नहीं टिकट मिला, चलिए ठीक है, टिकट किसी को मिल गया, बीजेपी ने जिसको अच्छा समझा, उसको काम कीजिए, हम सपोर्ट कर रहे हैं, तो फिर क्या दिकत है, तो मैं साथ में आया, और मैं अभी, करने का मौका मिला, बहुत सारी चीजे, बहुत सारी चीजे जो है, इंटरनल बाती पाती है, जो निउस चैनल के माध्यम से हम नहीं बोल सकते हैं, और आज मेरा पहला दिन है, तो पहला दिन है, सूलीप मत चड़ाई ये लोग, बढ़िया तरीके से जवाब आप दे रहे हैं हमने पहले ही का आपको पता है बाहर क्या हो रहा है आप लोग बना दी जाएंगे हमें सरा एक ची बताइए कि 2020 में भी आपने चुनाव लड़ा था सब्माइऑ और राजनीटी बहुत अच्छा लगता है और राजनीटी में आना चाहिए नायक फिल्म में प्रेश रावल एक जगकट कि भारत का सा युवा कहता है राजनीती गंडा है गंदा गटर है और गंदा गटर है तो उसमें जब अच्छे लोग आएंगे तब तो साफ कर रहे हैं करेंद्र मोधी जी ने बहुत हद तक कुसाप कर दिया बहुत हद तक